सिख कौम दे चौथे तखत तखश्रे दंदमास साहब दिखे खालसा साजना दिवस बड़ी ही श्रद्दा ते उच्छानल मनाया गया लखानी गिनती विच संगता ने तखत साहब दिखे नतमस्तक हो के गुरु कारदियां खुशियां प्राप कितियां इतिहासक गुरु द्वारा श्री दंदमास साहब दिखे 11 अप्रैल तो आरंब होए श्री अखंड पार्ट साहब दे पोग पाए गए इस मौके सिंग साहब जत्धिदार ग्यानी हार पुशियां प्रीट सिंग ने जबी गुरु चरनाच हाजरी लगवाई जदकी तखत श्री दंदमास साहब दे हेडगरंती ग्यानी गुर्जंट सिंग ने सरबत दे पले दे अदास किती इस पहला जत्यदार ग्यानी हारपीट सिंग ने तकहत साहिप तू सिख काम देना संदेश्ट था तेते हास तो जानू करवाउंटे हुए संगतानों खाल से दे साजना दिवस दी बताई डिदी तबलो शर्दा उत्षा साहित मनाया जा रहे हैं 1706 दे विचे जिदो तानूगरु गोबन सिंग माराज ने इस पावन पवितर अस्थान देवते मकाम कीता सी तो उस विड़े तानूगरु गोबन सिंग पाथशा जी दी अगवाई देविच उना दी हजाती देविचे खाल स साजना पर बड़ी शर्दा उत्षा साहित इस अस्थान देवते मनाया ग्यासे उदो तो लेकि आज तक हर साली इस अस्थान देवते पर मनाया जाना तो नानक नाम लेवा सिक संगत नों खाल साजना देवस्ति बहुत-बहुत बदाई देना और एस मौके एवी अपील कर कि आओ खंडे बाटे दी पहुल्चा किये गुरु वाले बनिये नश्यां पत्यां तो रह तो ये और गुरु ते प्रोसा राखके एकता इतफाक शुब गुणा देतार ने बनिये तांके साथ लोक वी सुखी होए पर लोक वी सुहलावे एक बारी फेर खाल साजना देवस झाल बनिये लोक झाल साथ एक बारी कि एक बारी